कर लेंगे। क्वेश्चन में क्या कहता है आप ध्यान दीजिए, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार। क्वेश्चन में कहता है द फॉलोइंग, आपके पास डिटेल गिवन है, extract of books of M S prospectus limited, एक कंपनी है जिसका बुक्स दे रहा है, शेयर्स के 9% प्रेफरेंस शेयर है, ठीक है सर, और अलग-अलग कैटेगरी के अलग-अलग शेयर्स दे रखे हैं। इसके पास रिजर्व एंड सरप्लस है, जनरल रिजर्व है एंड प्रॉफिट एंड लॉस है। On the fair valuation of assets company they have, कहता है जो भी ऑल एसेट्स, देखिए ध्यान दीजिएगा यहां क्या कहता है, on the fair valuation of all assets of company it's found that they have the appreciation 75,000। यानी कंपनी के जितने भी एसेट्स थे ना, सभी एसेट्स के अंदर मिला के अप्री, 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 अप्रिसिएशन कितने का हुआ हमारा 75,000। The article of association provide that in case of liquidation, in case of liquidation preference share holder have further claim, यानी अगर कंपनी बंद होता है तो preference share holder further claim करेगा, और फर्दर क्लेम कितना करेगा, इसे बंद करके आओ, आया करो, जो भी आएगा इसे बंद करके आया करो, तो लिक्विडेशन क्लेम करेगा। समझ रहे हो बात को आप? मैं क्वेश्चन दोबारा रिपीट कर दूं भैया, हमारे पास प्रेफरेंस शेयर है और इक्विटी शेयर है, रिजर्व एंड सरप्लस और ये है। कहता है हमारे जितने भी एसेट्स थे, ध्यान देना, जितने भी एसेट्स थे उसका 75,000 बढ़ जाएगा। लेकिन आप नोटिस करो पूरे सवाल में कहीं भी एसेट्स की बात नहीं कर रहा, ठीक है। आगे कहता है 10% ऑफ सरप्लस एसेट्स, यानी प्रेफरेंस शेयर होल्डर बोलता है भैया मेरा जो क्लेम है ना यहाँ पे 3 लाख, वो तो मैंने लेना ही लेना है, उसको मैं छोड़ूंगा नहीं, लेकिन मुझे थोड़ा सा एक्स्ट्रा क्लेम चाहिए। कितना एक्स्ट्रा क्लेम चाहिए? जितना भी एसेट्स होगा ना सरप्लस 10%। तो हमें समझना होगा सरप्लस ऑफ एसेट्स होता क्या है और इसका क्लेम कैसे डिसाइड होगा। Ascertain the value of each preference and equity share, हमें बताना है value of each preference share का कितना होगा एंड इक्विटी शेयर का कितना होगा, assuming liquidation, ignore expense of winding up, कुछ है नहीं। तो सबसे पहले हमें एसेट्स फाइंड कर लेना चाहिए। तो total assets, sir total assets कितने होंगे? अगर हम टोटल एसेट्स की बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि जो बैलेंस शीट बनता है हमारा, आप ध्यान से नोटिस करिएगा, बैलेंस शीट में अगर आपको लाइबिलिटी का टोटल पता चल जाता है तो आपको अच्छे से पता है कि सर हमें एसेट्स का भी टोटल निकाल पाएंगे। फिर सिंपल सा कॉन्सेप्ट, अगर लाइबिलिटी का टोटल पता है तो आप किसका भी निकाल पाओगे। और मेरे क्वेश्चन में देखो तो लाइबिलिटी की सारी बातें बता दी आप, यानी इट मींस हमें लाइबिलिटी का साइड पता है, तो वही अगर लाइबिलिटी को मैं टोटल कर दूं तो वही किसका बन जाएगा हमारा, एसेट्स का बन जाएगा, है ना। तो मैं फटाफट से लाइबिलिटी का टोटल कर लेता हूं, जिसमें कि हमारा है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल।
दैट इज कितने परसेंट है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल? चलिए सर, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो है वो हमारा 3 लाख का है। इसके बाद इक्विटी शेयर कैपिटल के डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है। नंबर 1, 1000 इक्विटी शेयर है कि नहीं, और 1000 इक्विटी शेयर 100 रुपए का एक। लेकिन यहां पे कॉल्ड अप जो था वो कितने कॉल्ड अप है, यहां पे कॉल्ड अप जो है 50 है। तो 1000 equity share at the rate 100 each and called up that is 50। तो आपको अमाउंट दिख रहा होगा सर, दैट इज 50,000। दूसरा कैटेगरी इक्विटी का है हमारा 1000 इक्विटी इनटू में hundred, sorry hundred rupees each है at the rate 100 each, but यहां पे भी अगेन कॉल्ड अप कितना है, ओनली 25, ओनली यहां पे 50 था, यहां 25, तो दैट इज ये कितने आ जाएंगे। और एक और कैटेगरी है sir, C category. C category में क्या कहता है सर, यानी तीसरी 1000 एट द रेट 100 ईच और that is fully called up, तो फुल्ली का मतलब सर 100 रुपए ही होगा, दैट इज आपका 1 लाख। उसके बाद सर रिजर्व, रिजर्व की बात करें तो जनरल रिजर्व है और इसमें प्लस कर देते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, मैं इकट्ठा कर देता हूं, स्पेस बचाऊंगा मैं थोड़ा सा, प्रॉफिट, तो ये टोटल कितना आ जाएगा 2,50,000। अगर हम इसकी टोटल, टोटल कर दें तो दैट इज हमारा एसेट्स आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा एसेट्स, तो टोटल क्या आएगा 7 लाख। <coughs> पहले यहां तक देखिए टोटल एसेट्स निकालने का तरीका। टोटल एसेट्स आ गया तो हमें चाहिए क्या, एसेट्स में से हम प्रेफरेंस शेयर को माइनस कर देंगे और अगर कोई वैल्यू में एप्रिसिएशन लगाए तो वो प्लस कर देंगे, वही काम करते हैं। तो अगर वैल्यू में एप्रिसिएशन की बात करें तो सवाल में कहता है कि सर ये एप्रिशिएट भी होगा। मैंने कहा कितना एप्रिशिएट होगा वैल्यू में, कहता है जितने एसेट्स है सबको मिला के 75। तो भैया ये मैं यहां पे टोटल एसेट्स लिख दूं तो कोई बुराई नहीं है, टोटल एसेट्स भी यही होने वाला है। इसमें 75,000 रुपीज इंक्रीमेंट लगा दे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा, 8 लाख रुपए, हाँ कि नहीं। अब इसमें से हमें क्या निकालना है, लेस कर देंगे क्या सर हम, preference share capital, that is कितने का है, तीन लाख का। हमारा बचा कितना? पाँच लाख का। इसमें से भी आप माइनस कर देंगे सर इक्विटी, क्योंकि ये जो पैसा बचा है ये इक्विटी वालों का है सारा, तो इसमें से भी हम लेस कर देंगे क्या सर? इक्विटी शेयर कैपिटल। ध्यान रखिएगा जो एक बात बोली है इसने कि ten percent of surplus, surplus निकालना सिखा रहा हूँ मैं। तो इक्विटी शेयर का टोटलिटी में देखोगे तो इक्विटी शेयर हमारा इन सभी को टोटल कर दें तो इक्विटी बन जाएगा। दैट इज कितना आएगा? एक लाख पिछहत्तर हजार, है ना? तो एक लाख पिछहत्तर हजार, तो इसको माइनस कर दें तो अब पैसा बच गया हमारा तीन लाख पच्चीस हजार। मतलब हमारा जो एसेट्स होता है उसमें से प्रेफरेंस निकाल दो, उसमें से इक्विटी निकाल दो, सब निकाल दो, फिर जो पैसा बचता है that is a surplus assets. उसको क्या बोलेंगे हम? उसने बोला क्लेम किसका लेगा? सरप्लस एसेट्स का टेन परसेंट। तो सरप्लस एसेट्स क्या है हमारे यहाँ पे? तीन लाख पच्चीस हजार, इसका टेन परसेंट लेंगे तो टेन परसेंट अगर इसका क्लेम आएगा तो दैट इज हमारा कितना आएगा? बत्तीस पांच सौ। यहाँ तक समझ में आया? ये तो हमने एक स्टेटमेंट फॉर्मेट में ये काम सारा का सारा कंप्लीट कर लिया। बताइए यहाँ तक कोई दिक्कत? क्लियर है? तो अभी हमने सारा का सारा क्लेम निकाला, यानी ओवरऑल हम देखें तो सर यहाँ पे तो क्लेम दो हो गया प्रेफरेंस शेयर होल्डर का, एक ये हो गया और एक ये हो गया। क्वेश्चन कहता है ascertain the each preference share and equity share assuming a liquidation, a shares assuming a liquidation ignore expense. मतलब हमें वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालना है, सरप्लस निकालना है, फ्यूचर के अंदर हमें पैसे जो भी है लिक्विडेशन करने के लिए कहता है ascertain the value of each preference and equity share. एक प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू बता दो, इक्विटी प्रेफरेंस शेयर की तो यही रहेगी जो कि रहने वाली है, और इक्विटी शेयर का भी बता दो, इग्नोर कर देना एक्सपेंस। अब यहाँ पे सीधी सी बात है, सबसे पहले तो हम इक्विटी का, हमने अभी तक इक्विटी का तो सीखा हुआ है, तो हम इक्विटी का वैल्यू निकाल सकते हैं इजीली। सर इक्विटी के वैल्यू निकालने के लिए क्या होता है सर? सर होता है हमारा एसेट, या मैं बोल दूँ नेट एसेट्स, तो उसमें कोई बुराई नहीं है। पहले लिख लेते हैं नेट एसेट्स। तो मेरे सवाल को देख के बताइए नेट एसेट्स कितने का आ रहा है। तो सर नेट एसेट्स आ रहा है हमारा वैल्यूएशन ऐड करके, प्रेफरेंस शेयर को ऐड करके, दैट इज पांच लाख। नेट एसेट्स कितने का था हमारा? और इसके अंदर मैंने बोला था आप अगर फ्यूचर में वैल्यू कॉल करते हो तो इसके अंदर नोशनल कॉल ऐड कर दो। अगर मैं आपसे बोलूं नोशनल कॉल कितना है, तो भाई साहब नोशनल कॉल अगर देखा जाए तो इससे हम कितना और मांगेंगे, पचास हजार मांग लेंगे, क्योंकि पचास दे चुका है तो पचास मांग लेंगे। इससे कितना मांगेंगे हम, एक हजार इंटू में सेवेंटी फाइव, इससे कितना मांग लेंगे हम, पिछहत्तर हजार। पिछहत्तर यानी एक लाख पच्चीस हजार। मैंने करके नहीं दिखाया लेकिन क्लियर है हर बच्चे को, एक लाख पच्चीस हजार नोशनल कॉल होगा यहाँ पे। तो नोशनल कॉल लास्ट क्लास में हमने डिस्कस कर रखा है इसको, तो एक लाख पच्चीस हजार। टोटल एसेट्स हमारा कितने का हो गया, छह पच्चीस का, लेकिन इसमें से एक क्लेम जो आया क्लेम माइनस कर देना है, ठीक है ना। या मैं थोड़ा सा और इसको क्लेम माइनस कर देंगे, या मैं थोड़ा सा इसको ना और एलिबरेट कर देता हूं कि भाई साहब <clears throat> इधर कर लेते हैं, माइनस कर देते हैं, एक और क्लेम है, या मैं और थोड़ा सा अच्छे से, चलो टाइम जाएगा नहीं खाली, मैं एसेट्स ना ये वाला पिक कर रहा हूं, ठीक है, ये आठ लाख, ठीक है, यहां से चलेंगे हम। तो नेट एसेट्स है ना आठ लाख, आठ लाख में से माइनस क्या करोगे sir, preference share capital, minus क्या कर दोगे प्रेफरेंस शेयर होल्डर का क्लेम, तो तीन लाख रुपए था और क्लेम कितना था बत्तीस पांच सौ, यहां निकाला था ना टेन, बत्तीस पांच सौ। अब हमारे पास ये आ गया नेट और ऐड कर देंगे नोशनल रेंट, तो कितने आ गए हमारे ये चार लाख, बताओ चार अड़सठ कितने आ जाएंगे, आठ लाख माइनस तीन लाख बत्तीस पांच सौ, चार लाख सड़सठ हजार, ठीक है, और उसमें प्लस कर देंगे one twenty five, that is आ गया five ninety two five hundred. यहां तक समझ में आया, फाइव नाइंटी टू फाइव हंड्रेड। ये क्या है सर, ये हमारा वैल्यू एसेट्स है। अब वैल्यू ऑफ शेयर्स कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला क्या कहता है, value of shares is equal to net assets value divided by number of shares कर देते हैं। तो हमारा क्या आएगा five nine two five double zero divided by number of shares की बात करें तो हजार ये है, हजार ये है, हजार ये है, दैट इज कितने हो गए तीन हजार डिवाइडेड बाय तीन हजार, तो ये आ गया one ninety seven point five value आ गया। अब हमें आंसर निकाल पाएंगे। नंबर वन, पहले का आंसर one ninety seven point five, जिसमें से पचास रुपए पेड अप नहीं था तो पचास माइनस कर देते हैं, माइनस फिफ्टी, यही सीखा था ना, one forty seven point five, ठीक है ना, यही सीखा था। दूसरे वाले का <coughs> जो कि आपका आ गया वन फोर्टी सेवन, ये ठीक है। दूसरे वाले का अगर देखें तो हमारा पच्चीस रुपए कॉल्ड अप है, तो कितना नहीं पेमेंट किया, पिछहत्तर। तो दूसरे का निकालने के लिए क्या करेंगे हम, वन नाइंटी सेवन पॉइंट फाइव है जिसमें से पिछहत्तर माइनस कर दोगे, दैट इज कितने आ जाएंगे, पॉइंट फाइव माइनस एक सौ बाईस। और ये सारे क्वेश्चन मैं वो करा रहा हूं जो एग्जाम में आए हुए हैं। पॉइंट नंबर थ्री, 197.5, इसमें से सारा फुल्ली पेड अप था तो 197.5 आ गया। ये हमारा शेयर्स के जो तीन टाइप थे उसके आ गए।
तो ये देखिए आपका <coughs> तीनों के आंसर आ गए। अगला कहता है भैया प्रेफरेंस शेयर का भी निकालो। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अगर देखा जाए तो मैं यही निकाल देता हूं। प्रेफरेंस शेयर का अगर देखा जाए तो टोटल प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू कितनी है सर? टोटल प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू है तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ, तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ, नहीं एक मिनट, तीन लाख का हमारा नॉर्मल शेयर था, तीन लाख का मतलब सौ रुपए वाला, दैट इज तीन हजार होंगे ना, सौ वाला है तीन हजार। हमारा प्रेफरेंस शेयर नंबर है ये। अब वैल्यू की बात करें तो वैल्यू क्या आएगा सर? तीन बत्तीस, तीन लाख तो नॉर्मल शेयर था, प्लस उसने क्लेम भी कर लिया था, क्लेम कितना किया था बत्तीस पांच सौ, क्लेम कितना कर लिया था बत्तीस पांच सौ। तो बत्तीस पांच सौ को अगर हम क्लेम कर ले तो कितना बनता है हमारा तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ बनता है। इसको किससे डिवाइड कर दें हम? तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ को डिवाइड कर दो आप किससे, तीन हजार से, यही होगा ना, तीन लाख बत्तीस पांच सौ डिवाइडेड बाय तीन हजार। तो रेट क्या आ गया हमारा एक सौ दस point eight three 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 something आ जाएगा। चेक करो आप। यानी प्रेफरेंस शेयर का वैल्यूएशन निकालना बड़ा आसान है। जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अमाउंट है टोटल कर लीजिए, उसको नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दीजिए, एक शेयर का क्या आ जाएगा, वैल्यू आ जाएगा। तो टोटल पहले ये बताओ प्रेफरेंस शेयर होल्डर को इतने मिलने थे, ये आपको समझ में आया कैसे? तीन लाख तो नॉर्मल था, बाद में दस परसेंट सरप्लस का क्लेम भी हुआ, तो टोटल कितने हो गए तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ। नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे तीन हजार, मैंने तीन हजार से इसको डिवाइड कर दिया, मैंने डिवाइड करके नहीं दिखाया, यहां दिखा देता हूं। तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ डिवाइडेड बाय तीन हजार, तो ये नंबर निकल के आ गया। ठीक है, क्लियर है? तो इस टाइप के क्वेश्चन ना दस नंबर में, पंद्रह नंबर में आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे।